Hello students, this is Vaishali Jain और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Examsguruji पर। Delhi Police जो कांस्टेबल दो हज़ार बीस का जो एग्जाम है वो आपका स्टार्ट होने वाला है सत्ताईस नवंबर से। कब से स्टार्ट होने वाला है? सत्ताईस नवंबर दो हज़ार बीस से आपका जो Exam Date है वो आ चुकी है। एडमिट कार्ड तो अभी नहीं आए हैं बट Exam Date आ चुकी थी आपकी। तो वो जो कब से स्टार्ट होना है? सत्ताईस नवंबर से। तो अब आपके पास कितने दिन रह गए हैं? तीस से इकतीस दिन आपके पास रह गए हैं अपने एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो उसी को ध्यान में रखते हुए, आप सभी की तैयारियों को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आपका जो Delhi Police का सपना है वो आपको साकार करना है, तो उसी के लिए यहाँ पर आपके लिए गुड न्यूज है। हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं क्रैश कोर्स। क्या स्टार्ट करने वाले हैं? क्रैश कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं। तो अब आप पूछोगे मैम इस क्रैश कोर्स में हमें क्या मिलेगा, क्या बेनिफिट होगा, हम क्या पढ़ेंगे इसमें? तो वही यहाँ पर आपके लिए पूरी डिटेल में लेकर आई हूँ। अगर मैं यहाँ पर क्रैश कोर्स की बात करूं तो ये कितने दिनों का होगा? तो ये होगा आपका थर्टी डेज का। ये जो क्रैश कोर्स है ये कितने दिनों का होगा? तीस दिनों का ये क्रैश कोर्स होगा, जिसमें आपको यहाँ पर क्या पढ़ाया जाएगा? यहाँ पर पढ़ाया जाएगा आपको रीजनिंग। क्या यहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा? जो आपका सब्जेक्ट है रीजनिंग एबिलिटी, वही आपको यहाँ पर क्या है पढ़ाया जाएगा। इस कोर्स में हम पूरा डिटेल में कवर करेंगे। तो हम क्या क्या पढ़ेंगे रीजनिंग में? तो देखिए यहाँ पर हम कॉन्सेप्ट पूरा डिस्कस करेंगे, कैसे कैसे आपके कॉन्सेप्ट यहाँ पर आते हैं, प्लस क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। क्या डिस्कस करेंगे? क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर पेपर के जो आपके क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर पेपर क्वेश्चन भी हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। पूरा डिटेल में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो आपको क्या करना है, ये जो कोर्स है पूरा ज्वाइन करना है। अब आप बोलोगे मैम क्या ये कोर्स पेड है? क्या ये कोर्स पेड है? नहीं, ये कोर्स पेड नहीं है, ये बिल्कुल फ्री क्लासेस होंगी आपकी। और ये आपको कहाँ पर मिलेंगी? ये क्लासेस मिलेंगी आपको यूट्यूब पर ही, हमारे इस चैनल पर ही, Examsguruji पर ही मिलेंगी आपको ये जो सारी क्लासेस हैं। तीस दिन तक हम यहाँ पर पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं एग्जाम के बारे में, कैसा आपका एग्जाम आता है। तो यहाँ पर अगर मैं एग्जाम की बात करूँ तो इजी टू मॉडरेट हमारा यहाँ पर एग्जाम आता है और इसमें रीजनिंग के टोटल यहाँ पर आपके सौ क्वेश्चन होते हैं। लेकिन टोटल कितने होते हैं आपके टोटल क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपके टोटल सौ क्वेश्चन होते हैं। लेकिन अगर मैं इसमें से किसकी बात करूं, रीजनिंग की, तो देखिए आपके रीजनिंग में कितने क्वेश्चन होंगे? आपके रीजनिंग में होते हैं पच्चीस क्वेश्चंस। कितने क्वेश्चन होते हैं आपके रीजनिंग में? पच्चीस यानी पच्चीस क्वेश्चंस आपके रीजनिंग से पूछे जाते हैं। कितने मार्क्स के होते हैं?
पच्चीस मार्क्स के ये पच्चीस क्वेश्चन होते हैं। अगर मैं यहाँ पर टोटल टाइम की बात करूँ, टोटल सौ क्वेश्चन को करने के लिए आपके पास कितने मिनट होते हैं? नब्बे मिनट का आपका ये पेपर होता है। कितने मिनट का? नब्बे मिनट का, यानी एक क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट मिलता है और उसमें आपको पच्चीस क्वेश्चन किसके मिलते हैं? रीजनिंग के। रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप ज्यादा स्कोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा टारगेट क्या रहेगा, बिल्कुल सुन लीजिए, हमारा यहाँ पर एग्जाम के लिए टारगेट रहेगा पच्चीस आउट ऑफ पच्चीस। हमें पच्चीस में से पच्चीस नंबर लाने हैं, उसी के लिए हम यहाँ पर पूरी तैयारी करेंगे। हमें क्या करना है, पच्चीस में से पच्चीस नंबर लाने हैं, तो उसी के लिए हम यहाँ पर पूरी तैयारी करने वाले हैं। पूरा यहाँ पर क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, पूरा कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, रीजनिंग का यहाँ पर हम करने वाले हैं। और यहाँ पर अगर मैं आपको बात करूँ, क्या ये क्लासेस लाइव होंगी? नहीं, ये क्लासेस लाइव नहीं होंगी, ये आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगी। क्या होगा? रिकॉर्डेड क्लासेस होंगी। और इस क्लास का टाइम क्या होगा, आपको कब से ये प्रोवाइड होनी शुरू होंगी? तो देखिए यहाँ पर आप डेट नोट कर लीजिए, छब्बीस अक्टूबर से। कब से? छब्बीस अक्टूबर से आपको ये जो क्लासेस है डेली मिलेंगी। किस टाइम मिलेंगी? रात को आठ बजे। कब मिलेगी? रात को आठ बजे। छब्बीस अक्टूबर से रात को आठ बजे आपको ये डेली क्लास मिलना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप सभी लोग डेट नोट कर लीजिए, बिल्कुल क्लास को मिस नहीं करिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये जो सभी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बिल्कुल आपको ऐसे मैं पढ़ाने वाली की हूँ, आपको लगेगा ही नहीं आप रीजनिंग पढ़ रहे हैं। बिल्कुल इजी वे में, स्मूथ वे में यहाँ पर आपको साथ साथ लेकर चलूंगी, तो आपको कोई डाउट भी नहीं रहेगा यहाँ पर कि इन क्वेश्चंस को हम कैसे करें, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए, सभी टाइप हम यहाँ पर करेंगे जो भी एग्जाम के रिलेवेंट आपका इंपॉर्टेंट होगा। तो बिल्कुल आप डेट नोट कर लीजिएगा कि हम यहाँ पर छब्बीस अक्टूबर से रात को आठ बजे डेली करेंगे। रीजनिंग के टॉपिक्स हमारे कौन कौन से रहेंगे? Analogy, classification, distance, direction, cube and dice, arithmetical जो आपकी अर्थमेटिक से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं, और जो आपका मैथमेटिकल ऑपरेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, और आपका नॉन वर्बल रीजनिंग रहेगा, सिलॉग्स रहेगा, ये सभी टॉपिक हम बिल्कुल डिटेल में करने वाले हैं। काउंटिंग the figures आपका यहाँ पर होगा, बिल्कुल सभी क्वेश्चंस हम यहाँ पर करेंगे। मैं आपको बताऊंगी भी इस जो भी टॉपिक पढ़ाऊंगी इससे लास्ट ईयर कितने क्वेश्चंस आए थे और इनका कितना वेटेज आपके एग्जाम में रहने वाला है, तो बिल्कुल हम डिटेल में करने वाले हैं। तो बिल्कुल आप साथ में बने रहिएगा ऐसे ही। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, आप कोर्स को अगर आप पसंद करेंगे तो बिल्कुल आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं उन तक ये वीडियो पहुंच जाए ताकि वो भी क्लास को ज्वाइन कर पाए। ठीक है, तो आज इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। तो मिलते हैं क्लास में, कब से? छब्बीस अक्टूबर को रात आठ बजे आपको वीडियो मिलेगी, तभी मिलते हैं। आज के लिए इतना ही।